अगर Morning Erection ना हो, जब आप सुबह उठते हैं उस टाइम पे अगर आपका लिंग पूरा इस तरीके तनाव में ना हो, तो क्या वो एक समस्या होती है? आज हम इसी बारे में बात करेंगे। नमस्कार, मैं हूं आपका Sexologist Deepak Arora. हमारे क्लिनिक्स दिल्ली और चंडीगढ़ दोनों जगह पे हैं। उसके अलावा हमारी वेबसाइट Dr.Arora's dot com के थ्रू हम Online Consultation भी प्रोवाइड करते हैं। चलिए आज के सवाल को लेके हम बात करते हैं कि जो Morning Erection अगर नहीं होता है तो क्या वो समस्या होती है, उसके बारे में कोई टेंशन लेने की, कोई चिंता करने की कोई ज़रूरत होती है? देखिए, एक बात समझिए कि Morning Erection अगर तो आपको लगता है कि कभी कभार मिस होता है, कि मोस्ट ऑफ the times ज़्यादातर सुबह तो जब मैं उठता हूँ तब तो Morning Erection होता है, बट कभी कभार मिसिंग होता है, तब तो हरगिज़ चिंता करने की ज़रूरत नहीं है। आपकी कितनी भी एज है, आप यंग हैं या ओल्ड हैं या किसी भी उम्र में आप, आप किसी भी एज ग्रुप में हैं, अगर तो आपको लगता है कि कभी कभार Morning Erection मिस होने लग गया है तो that is fine. कभी कभार मिस होने की रत्ती भर भी टेंशन मत लीजिए, that is hundred percent fine, there is nothing to be worried about that. But यदि आपको लगने लग गया है कि Morning Erection ज़्यादा टाइम पे मिस होने लग गया है, कि अब अगर हम एवरेज की बात करें तो दस दिन में हो धीरे धीरे करते हुए छः सात दिन ऐसे आने लग गए हैं जब वो नहीं होता, या उससे भी ज़्यादा दिन ऐसे हो जाते हैं, या द-, कभी महीनों महीने दो दो तीन तीन महीने हो गए हैं अब Morning Erection हो ही नहीं रहा, तब आपको थोड़ा सचेत होने की ज़रूरत है। उस वक्त आपका पीनिस, आपकी बॉडी आपको ये कहती है कि थोड़ा सा आंखें खोलिए, आंखें खोलिए और किसी अच्छे डॉक्टर से, किसी अच्छे सेक्सोलॉजिस्ट से जाके मिलिए, बात कीजिए, चाहे तो Online Consultation पे डिस्कस कीजिए, फिर वो प्रोफेशनल, वो सेक्सोलॉजिस्ट या डॉक्टर आपकी समस्या को समझने के लिए बहुत गहराई में उतरेंगे, उसके मुताबिक वो समझ पाएंगे कि आपको क्या करने की ज़रूरत है, आपके किसी तरीके के लाइफस्टाइल को बदलने की ज़रूरत है, आपकी किसी डाइट्स को बदलने की ज़रूरत है, या वो प्रॉपर उसको कोई डायग्नोज करने के लिए कोई टेस्ट करवाने होंगे उनको, तो वो, वो करवा के समझ लेंगे कि उनको अगर कोई दवा भी देनी है, कुछ करना है, तो वो अपने आप वो डिसाइड करेंगे। बट इसकी इतनी टेंशन लेने की हरगिज़ ज़रूरत नहीं होती है। बट यदि आपको लगता है कि आपका किसी भी तरीके का कोई इलाज चल रहा है और उन दवाओं को शुरू करने के बाद अब आपको लगने लग गया है कि अब Morning Erection मिस होने लग गई है, तो ये उन दवाओं का कुछ एडवर्स इफेक्ट या दवाओं के कारण भी ऐसा हो रहा हो सकता है। सो अगर ऐसा है तो आपको अपने डॉक्टर से, जिस भी डॉक्टर से आपका उस किसी भी समस्या का इलाज चल रहा है जिसके बाद आपको लगने लगा कि इरेक्शन में गड़बड़ होने लगा है, Morning Erection की बात हम कर रहे हैं आज के इस सेशन में, सो, अपने डॉक्टर से आप बात करेंगे कि सर मेरे को ये दवाएं खाने के बाद ये समस्या आ रही है, तो वो डिसीज़न आपके वो डॉक्टर लेंगे कि उनको आपकी दवाओं में चेंज क्या करना है, आपके लाइफस्टाइल या डाइट में क्या चेंज करना है। मगर इसकी चिंता करने की ज़रूरत नहीं है। ये बहुत अच्छी बात है कि अगर आपकी Morning Erection मिस होने लगी तो उस पर आप सचेत होने लग गए हैं। मैं मिस होने को अच्छी बात नहीं कह रहा हूँ, आपके सचेत होने को अच्छी बात कह रहा हूँ। बिकॉज अगर हम सचेत होंगे, जागेंगे, सचेत होंगे, तब भी तो इन समस्याओं से बाहर निकलने के लिए कुछ इनिशिएटिव लेंगे ना, और इन समस्याओं से बाहर निकल के फिर से अपनी सेक्स लाइफ को बहुत बहुत बेहतरीन बना सकेंगे। सो, इसी तरीके अपनी सेक्स लाइफ को बेहतरीन बनाने के लिए जो भी कुछ आप करना चाहते हैं अच्छे वाला करते जाइए। Keep on enjoying great sex life.